ओम शांति। आपका प्रश्न है, अनहोनी होने के लिए बुद्धि क्यों उल्टी कर देती है? बुद्धि उल्टी क्यों हो जाती है? भगवान क्यों नहीं बचाता? दो दो प्रश्न। क्योंकि आपने ये प्रश्न पूछा है तो आपको ये जरूर मालूम है, इस प्रश्न से समझ में आ रहा है कि होनी होकर रहे अनहोनी ना होए, चिंता ताकि कीजिए जे अनहोनी होए। अनहोनी कभी होती नहीं, हो गई तो वो होनी ही थी, हो गई तो वो होनी थी। अनहोनी शब्द ही अपने आप में बताता है जो होना नहीं है, और वो हो गई तो वो होनी हो गई। अब उस होनी के लिए मेरा दिमाग क्यों खराब हो गया, मेरा दिमाग क्यों बदल गया, मेरी बुद्धि में ये विचार क्यों आ गया, मैंने क्यों ऐसे कर दिया? गलती तो कहीं ना कहीं हमारी ही होती है। हम उस टाइम ऐसा गलत ना करते तो ये अनहोनी होनी नहीं बनती। पहला दोष हम अपने आप को या जो कार्य जिसके द्वारा हुआ हम उसको देते हैं। ये दोष हम तब तक दे सकते हैं जब तक हमारे पास ज्ञान का अभाव है, सत्य का अभाव है। जब हमें ये बात समझ में आ जाए कि संसार की हर आत्मा एक्यूरेट पार्ट बजाती है, कोई भी आत्मा जरा भी गलती नहीं कर सकती, कोई भी आत्मा जरा भी गलती नहीं कर सकती। जब ये स्मृति आ जाए कि जो भी आत्मा जो कुछ भी कर रही है वही उसका पार्ट है, वही उसका रोल है और वही होनी है, क्योंकि अनहोनी नहीं होती, हमेशा होनी ही होती है, होनी होकर के ही रहती है। ठीक है नहीं? तो इसलिए हमारे को वही संकल्प आते हैं, वही विचार आते हैं, वही बुद्धि आती है जो होनी होती है।
क्योंकि हर एक का पार्ट है ना। पार्ट के अनुसार सबको अपने विचार आते हैं और अपने उन्हीं विचारों के आधार पर वो सारे काम करती है। भगवान क्यों नहीं बचाता? दूसरा प्रश्न, परमात्मा इस संसार के किसी भी एक्ट में, किसी भी कार्य में, किसी भी गतिविधि में कोई रोल प्ले नहीं करता। ना किसी आत्मा को सहयोग देता है और ना किसी आत्मा को असहयोग देता है। किसी भी आत्मा को परमात्मा कोई विशेष सहयोग नहीं देते हैं। हर आत्मा अपने कर्म करने के लिए स्वतंत्र है और कर्म करने के बाद उस कर्म का फल भोगने के लिए ऑटोमेटिक परतंत्र है। जो भी एक्ट कर दिया उसका रिएक्शन उस आत्मा को लेना ही लेना है। ना कोई दुनिया की ताकत, ना स्वयं परमात्मा उसे बचा सकता है। तो भगवान कभी भी संसारिक कार्य में हस्तक्षेप नहीं करते। परमात्मा केवल और केवल मार्गदर्शन करते हैं, उस मार्ग पर चलना या ना चलना। इसके लिए हर आत्मा अपने ड्रामा, अपने पार्ट के पराधीन है। क्या? तो भगवान कभी भी कहने को दुनिया कह देती है जाको राखे साइयां, परंतु परमात्मा कभी किसी को बचाने नहीं जाता। बचा है कोई, किसी का कार्य सही हो गया है तो वो उसके अपने कर्मों के हिसाब से हुआ है। किसी का कार्य कोई बिगड़ गया है तो वो भी उसके अपने ही कर्मों के आधार पर बिगड़ा है। कोई भी किसी के कार्य को बिगाड़ नहीं सकता, कोई भी किसी के कार्य को बना नहीं सकता।
हर आत्मा निश्चित रूप से अपना पार्ट एक्यूरेट करती है। तो परमात्मा भी अपना कार्य सबको रास्ता दिखाने वाला करता है, इसके अलावा और कोई कार्य नहीं करता है। ठीक है? और अच्छी तरह से समझना हो, विस्तार से जानना हो तो प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र को संपर्क करें और यदि कोई प्रश्न हो तो nine two one three one zero six nine eight six पर केवल व्हाट्सएप करें। ओम शांति।